कि गगारे दोस्तों आज हम शुरू करने जा रहे हैं रसायन अध्याय का तृतिय पाद है और कर पाचीतिया का फिर से नदर आज़ते हैं और सबसे पहले जो रसायन है वह haro आमलकायस ब्रहमरसायन है आमलकायस ब्रहमरसायन में सबसे पहले जो आवले हैं किस रितु में इकटा करेंगे आवलों को इकटा करेंगे माग और फालगुन में माग फालगुन किस रितु में आते हैं शिशी रितु में यह श्लोका की पहली राइन में आप देख रहे होंगे यह लाश्ट में पुनर माग फालगुने वा मासे यानी माग फालगुन शिशीरितू में जो आवले हैं जो संपूर्ण विरियरस युक्त होते हैं उनको एकटा करेंगे और त्री सप्त कृतव स्वरस परी पीता नाम पुने यानि 21 बार हम स्वरस की जो आउले के स्वरस की है स्वरस की बावना देंगे उसमें ठीक है और फिर पिर बताया जा रहा है कि इसमें फॉर्थ नंबर लाइन में फॉर्थ नंबर लाइन में दश गुणें अंबसा साधियत इसके बाद जो उश्दियां वगेरा हैं उन सब को मिला के दश गुणा जल से साधियत मनलगी जल से उसको अब होगया अब ठीक है इसमें पॉर्थ नंबसा साधियत यानि दस गुणा जो जल है उससे उसको साधित करेंगे उसको पकाएंगे दस गुणा जल से यह इंपोर्टेंट है कितने गुणा जल से दस गुणें अंबसा फिफ्ट लाइन में आप देख रहे होंगे प्रिफ्ट लाइन में शलोका नंबर थरड की फिफ्ट लाइन में दस गुणें अंबसा साधियत और कितनी बारी भावना देख रहे रहे हैं एक़िस बारी ावले के स्वरस की भावना और फिर जो बी पिर कुछ होशदियां है जीवनये गन्न की ब्रियने गन्न की और स्थनये जनन, शुकर जनन वैस्थापन और भी जबत क्री जो भी सार्थिय सक्थ या 씨 कचाम ऑडग में ले रहें ताहिए मिन श्लोग का की आश्न श्लोग की लारक्वा की FRE кадло में आप देख रहें होंगे शन में टिंट भाग इम्राइश सभूजा कॉछ देव geben फिर यह जोeteं है विडिया ऑट नाइर स्भाग और शोरी पुझ ले आते हैं कि कितने गुना लो लेंगे तो आठ गुना लो चूरन लेंगे और फिर क्या करेंगे मदू सर्पी भ्या मदू सर्पी भ्या अगनी बल अभी समिक्षे परियोग जिये इती मदू सर्पी मिलाकर और अगनी बल के नुसार उसका परियोग करेंगे तो आमलक आयस ब्रह्मरसाइन समझ में आ गया इसमें पहले आवले खट्टे किये जो भी इंटर्स पिर 21 भावना दी आवले किस्वरस की फिर जो भी ड्रक्स थी जीवनेगन ब्रीनेगन जो भी हमार्पस रख थी वो मिलाई एक एकाडक्स अभी ठीक है और फिर 10 गुणा जल इस में जो फिर मदूसर पी मिला के जो अगनी बलके नुसार उसका प्रियोग करें फिर पिर इसकी आमलक आयस की फ़ल शुरूती आ जाती है नेक्स्ट में फोर्थ नमबर श्लोका में तो इसमें कुछ रिशी मुनियों का नाम दिया गया है जैसे वसिष्ट इसमें इसमें हां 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 आमलका इस ब्रह्मरसायन में वहीं बताये मैंने जैसे 21 बारी बावना देनी कौन सी रिटू में रिशी सी रिटू में मागफाल गुन में इसको उकठा गरने हैं और फिर जो अश्ट गुना लो चूरन डाल रहे हैं ठीक है और फिर इसकी फलशुरूती देखते है पलशुरूती में कुछ रिशी मुनियों का नाम दिया गया है जैसे वशिष्ट काशप अंगीरा जमद अगनी भार्दवाज रिगुर्व कुछ रिशी मुनियों के नाम है जो कि इनोंने इस रसायन का सेवन किया और फिर ये इससे क्या हुआ नेक्स्ट लाइन में श्रम व्याधी जरा भयाद यानि श्रम व्याधी और जर से जरा से जो भैथा वो दूर हो गया उनका ठीक है और फिर फिर नेक्स नंबर लाइन में जो सेकिंड लाइन है जराव्याधी प्रशमनम बुद्धी इंद्रिये बलपर्दम यानि जराव्याधी प्रशमन जराव्याधी को प्रशमन करेगा और बुद्धी इंद्रिये को बलपरदान करेगा यह थोड़ा से इंपोर्टेंट है इसमें रिशी मुनियों के नाम में एक बार ध्यान में रख इसमें आपनी ने और फिर इसमे एक शर्म वयारडी जराभ यह टोड़ा सा है इसमें बिड़ागत पिर इसमें नेक्स्ट नेक्स्ट हो गया हो गये क्लिए और प boiling नेक्स्ट बात की जाए सम्षयम् पूर्वक रसायन 7 से लाब लाब क्या होंगे जो प्राचीन काल में जो वशिस्टा दीरी सिगन थे इनोंने रसायन गत किया और दिर-गायू ने ही किंचित रसायनम गराम्य नाम अन्यकारियानम शिद्धत्य प्रत्यात्मनानम यानि जो एजितेंद्रिया हैं, स्तृरियादी का संभोगविलास से लिप्त हैं, ऐसे यम्मी है एजी तेंद्रिय हैं जो भोग विलास में लिखते हैं और जो अनन्य कारियों में जो व्यस्तिल हैं तो वो उन सब के लिए रसाइन भलदायक नहीं रहता ये थोड़े से बताये गए है ये मनलब अपागैस भी कर सकते हैं एक्जाम में आ भी गया तो ऐसे यम्मी एजी तेंद्रिय है इन सब के लिए रसाइन पलदायक होई गया नहीं और फिर बात की जाए केवल आमलक रसाइन जैसा कि नाम से बता चल रहा है इसमें केवल आमले क आमले का रसाइन होता है इसमें इसमें बताया गया है कि रसाइन समवत्सरं समवत्सरम पयोवृतिर गवाम मद्धे वसेट सदा यानि एक साल तक उसको जो गोम आता है, जो गाए है, उनके साथ रहना पड़ेगा, ठीक है? और जो उनका दूद है, दुग दुग दुपान करना पड़ेगा, और उनके बीच में निवास करना पड़ेगा गाए है, ठीक है? और फिर क्या? उनके साथ रहना भी है बोजन नहीं लेना उनली दुखदपान पर रहना है ठीक है एक साल तक और जो गव माता है गव शाला में रहो ठीक है और फिर सावित्रिम अध्यायन सावित्री मनसा ध्यायन यानी गायत्री मंतर का जाप करेंगे उस टाइम पे सावित्री मंसाध्यायन यह important है ब्रमचारी यतेंद्रिय ब्रमचारी ब्रमचारीय का पालन करेंगे वरना कुछ benefit नहीं मिलेगा ना ब्रमचारीय तो important है ब्रमचारीय और फिर पोश्वा माघे वा फालगुनी यानि शिशी रुतुमे एक वर्ष बीच जाने के बाद त्रे उपवासी यानि तीन दिन तक उपवास कर पूश माघ और फालगुनमास में और शुकल पुर्णिमा तिथी को पूश माघ और फालगुनमास यानि शिशी रुतुमे शिशी रुतुमे आवले जो है वो पुर्ण रसवीरिय युक्त हो जाते हैं इसी जैसे शिशी रु तू पूश माग फालगुनमास में शुकलपुर्णिमा की तिथी को आवले के वन्य में परवेश करेंगे जहां पे आवले के बहुत जादा सारे पेड़ होगे और उस पेड़ पे जिस पर आवले बहुत जादा लगे वह तर चड़कर और ओमकार का जब करते हुए जो ओमकार का जब करेंगे न तो जो भी vibrations है अम आमले को तोड़ रहे हैं और ओमकार का जब करते हुए ओम ओम तो वो जो भी हमारी vibrations है वो आमले में चली जाएंगी और आमले का जो वरिक्ष है वो अपनी जो भी powers हैं उस आमले में अम्रित के समान वो आवला हो जाएगा ठीक है अम्रित के समान उस आमले को तोड़के उस आमले का सेवन करेंगे और ऐसा बताया जा रहा है कि जितने जितने आवलों का हम सेवन करेंगे ना उतने हजारवर्स हमारी यू बढ़ जाएगी और इसमें पताया गया है कि श्लोका नंबर 12 में शरकरा मदू कलपानी स्नेह वंती मिर्दूनी चेह जो आवला मिला है उसको उस फल को चीनी या फिर मदू से मधूर कर और मिर्दू और चिकना बनाकर उसका प्रियोग करेंगे फिर भवन्ते अम्रित से योगा तानी यावंती भक्षेत अम्रित में फलों का जो रसायन सेवन करेंगे ठीक है आम लेगा ठीक है पहले क्या कि आज हमने एक साल तक दूध पान पे रहे और फिर दूध पान पे भी और गौशाला में भी रहे जहां पर गायों का निवास है फिर पर हमने क्या किया फिर पूश्ज और माग फालगुन इन रितू पर जाके जहांपर आवले के पेड़ बोजादा है वहां पर जाकर वरिकष पर चड़कर आवले तोड़े तोड़े वो भी एक वाइब्रेशन के साथ बेड़ों में भिजान होती है तो ठीक है और फिर फिर बताया गया है इसकी प्रशस्ति बताएगी है प्रशस्ति बताईगी है लास्थ लास्ट नमर श्लोका उश्वा स्वयम चैसे उप्ति स्थंते श्री वेदा वाक चै रूपिनी यानि श्री वेदा श्री स्वयम मतलब कि अपने आप श्री लक्षमी वेद यानि ज्यान और वाक वाक रूपिनी जो वाक है वाक सिद्धी मिल जाएगी उसको जो भी बोलेगा वो सच हो जाएगा और उसके पास स्वैम चलिया आएगी सरस्वती जो जैसे बोलते नहीं है इसके वाणी में तो सरस्वती विराजमान है जैसे आवा लिखाएंगे जितने आवा लिखाएंगे उतनी अजारों बर से उसकी आई हो जाएगी और श्री वेदा वाक चैरूपिनी यानि श्री लक्षमी वेदा ज्यान और चैरूपिनी वाक चैरूपिनी यानि जो सरस्वती है हमारी जो बोली है जो भी हम बोलते हैं हमारी जो वानी है उस सरस्वती विराजमन हो जाएगी जो भी वो ले बताएगा तो मुझा सब्सक्राइब संदाओं सं एक साल तक हो उसको दूद बेरो फिर उसके बाद जितन्रे प्रमचरे की पालंग करो और उसके बाद तीन दिन तक उप्वास करने के बाद तेर पर चड़ो उसके बाद आमले को ओम के साथ तोड़ो और उसको दूद या कि तो मीठा करके और खा लेने इस यह बस झाय आउपके प्सको खालेना अभर कुछ नहीं करना है नहीं और कुछ नहीं करना यह जोमल आमलक रसाइन है करेना तो ईजी यह गरवाले वैसे बेटा खाना खा ले बेटा खाना खाले बुख लगी होगी तिरको इस पर सब्सक्राइब ना तो कोई बाउना देना है ना उसको सुखाना है पुछ निए बस फन तोड़ो उसको चीन नहीं या फिर मदू के साथ में बीठा करके फाज़ों अब जो पुरूश है ना वही कर सकता इस चीज़ को मलब साल बरतग गौशाला में रहेगा ठीक है और दूद का मान करेगा और गायतरी मंतर का जाप करेगा से अपने आप ही आजाएगा उस कोई भी चाहिए विचुल हो जाती है अपने कुछ और फिर फिर बात की जाए लो अधी रसायन लो अधी रसायन में इसमें इंपॉर्टेंट फर्स्ट लाइन में जो सेकेंड्स लोप है सावित्री मनसा ध्यान है हाँ संबत से एक तो यह है संबत सरम पयो वरित्तिर गवा इसके बाद है सावित्री मनसा ध्यायान ब्रमचारिय तिंद्रिय यह पूरा लाइन अंडरलाइन कर लो जाए और फिर पो माल यह तो याद रखनी है फिर इसमें शरकरा मदू कलपानी सनेव ती में तू नीचे यह इंपोर्टेंट है इसकी प्रशस्ति इंपोर्टेंट है श्वयम चैसे उप्ति श्रिवेदा वाग्चे रूपिनी है उके और तीर बाथ की जाए लोवाधी रसायन के लोवाधी रसायन में कुई तिश्णा यस एक शिक्षीन नंबर शोका टिक्षना आयस सबस्राशस्ती में क्या था प्रशस्ती में वहीज्द फॉर्टीन नंबर का शोका यह कि 15 नंबर कैस लोका सबसे नीचे नीचे लुश्म कुछ इंपॉर्ट है जो प्रिर मंवकरव कर चैशंजिय यह तुल उसी सिफ्टीं सिफिटीं सिफ्टीं इन सब में क्या करना है तो सबसे पहले तिक्षन आयस स्य पत्राणी 16 नंबर श्लो का पूरी अंडरलाइन कर लो यह इंपोर्टेंट है तिक्षन आयस स्य पत्राणी वैनिर वर्नानी साधियत यानि जो टिक्षन आयस जो है टिक्षन लो है हमने लो की वराइटी पड़ी थी न रशास्त्र में उसमें टिक्षन लो भी था तिक्षन लो की चारंग इसमें चतुरंगौल दिरगानी तिल उत्त सेद तनु नीचै यानि चारंगुल लंबे टिक्षणलो के चारंगुललंबे तिल परमाण के पतले पत्र तिल उत्सेद तनू नीच है तिल परमाण के पतले पत्रों को आग में तपा कर रैड होट करकर त्रिफला के कवात में गोमुत्र में यह जो द्रवय है जिनमें हम इसको क्रम शह डिप करके बुजारे है ना और इंगुदी का शार पलाश का शार इसमें तीन शार बताए गए हैं मालकंगनी इंगुदी और पलाश शार बताए गया है फिर इसमें इसमें बताए गया है कि इसमें फिर इसको फिर क्या करेंगे उस जो बुझकर हमें मिला है जो लो तिक्षन लो उसको चूरन करके बारि जैसा बना लेंगे उसको ठीक है और फिर एक गृतलिप्त जो गड़ा है उसमें बरकर उसको एक वरस तक जो की राशी में छोड़ देंगे ठीक है यानी एक घड़े में जो भी हमें रेड होट करके जो लो मिला उसको पहले चूरनित कर लिया चूरनित करने के बाद शहद और आवले का रस मिला लिया उसमें ठीक है आवले का रस मिलाकर एक घड़े को घृत लिप्त करकर अंदर से उसके अंदर वो डाल दिया और एक वर्स तक उसको रखा गया ठीक है और फिर फिर क्या करेंगे एक वर्स तक इसमें रखा गया जों की राशी में, ठीक है, जों की राशी में रखा गया, फिर मधू, फिर क्या करेंगे, एक वर्स के बाद उसको फिर अच्छे से मिलाकर, ठीक है, आवले और जो मधू है, वो अच्छे तरीके से मिल जाएगा, फिर उसका परियोग करेंगे, ठीक है, इसकी प्रशस्ती बत सिधिम शुतधारी महा बले वाक सिधिम दिमान यसक्ष्वी वाक सिधिम शुतधारी महा बले याने वाक सिधि बल जो है वो महाब हो जाएगा महाबल हो जाएगा फिर बात की जाए असने की बात नहीं है वह यह बिलकुल बात है उन्होंने एक्सपिरियंस किया वह एक्सपिरियंस बेस पे लिखा गये और फिर इंद्र रसायन की बात की जाएं इंद्र रसायन में इसमें इसमें पता हुआ है जो को करना है एक तो 16 नंबर स्लोंगा इंपोर्टेंट है ठीक है और फिर इसमें लोका नंबर 22 की जो पहली लाइन है दिमान ये शश्वी वाख शिद्धिम शुरुत्धारी दिमान कि और फिर इंद्र रसायन में अंली हमें यह याद करने की तर्णा चीए एंधिक यह याद करने के लिए इसमें और इसमें ज्यादा कुछ नहीं है पिर इसमें चार में बताए गए है अगर आपड़ना चाहते हैं तो पूरा पड़ सकते इसको और इसमें एक बसम बता रहकी है इंद्र असायन में स्वर्न बसम्क दो ले रख़ी है एक बसम बतार रख्यू एग विष बता रख्यूश एक हिज ओक्तथicon के बराबर और इसमें एक विश्ड बताये गया है विश्ड एक तिल के बराबर मात्रा बताये गया है लोगा unilas अलेयो के जो की एक तिल के बराबर इसकी मात्रा बताये गयी इसमें विश बताया है जो कि जिसकी मातरा है एक तिल के बराबर और एक चीज़ और नोट कर लो पाचक पित जो है पाचक पित पाचक पित की मातरा कितनी होती है एक तिल के बराबर पाचक पित की मातरा भी एक तिल के बराबर होती है तो फिर इसमें इसमें चार में देर सायन देखते हैं हो गया है हो गया आवाज आ रही है आ रही है पाचक तिल की मात्रा पूछा गया है कि पूछा जा सकते है क्यों है कि मला जैसे विश स्वेंर को बहुता है उसकी मात्रा एक तिल होती है शुरय नंदूख परन्या स्वेर सह यानि मंदूख परनhी का हम श्वरस लेंगे स्वरस पर योगया और फिर शीरेंट यस्टी मदूकस्य चुरनम यानी मुलेठी का चूरन दूद के साथ सेवन करेंगे ठीक है शीरेन यस्टी मदूकस्य चूरनम शीर के साथ यस्टी मदूका चूरन यूज़ करेंगे और यह मलग पूरी line important है फिर रसो गुड़ुच्य आस्तू स्यमूल पुषपयाँ यानि स्यमूल पुषप यानि रूट और पुषप इसकी कल्क यूज़ करेंगे पुषपी का मूल और पुषपी उस करेंगे तिया या नियानी में मेध्या विशेषेण चैसंग्पुषपी यह मंद्ध कोशन पूछा जा सकता है जैसे मिध्या विशेषेण चैड़ेश मेरे सब्सक्राइन कोन सा है अच्छा तो मतलब यह इंपोर्टेंट है और फिर पीपली रसायन की बात कि जाए पीपली रसायन इसमें पाँच आठ फाइव एट सेवन और टैन इतनी पीपली का महीन चूरण यह मतलब यह जो झाए इंपोर्टेंट है पन्च इष्द सब्टश पन्च अष्ट सब्तश पाँच आठ साथ दस इतनी मात्रा में पीपली का महीन चूरण बना कर मधू और घी के साथ इतनी मात्रा में पीपली का मदू और गी के साथ एक वर्स तक शेवन करते हैं इतनी मात्रा में या तो पांच या फिर आठ या इनमें से कोई एक मात्रा या पांच ले रहा है तो पांच ही लेना है कि दस ले रहा है तो दस्ति लेना इसमें सब कोई एक करना है और उसमें क्या कर रहे हैं उत्तम पीपली लेकर ठीक है फिर पलाश रोदक या बोना देगा उसको सखाकर और घी में बुंते हैं उसको ठीक है कि क्या बोल रहाँ उत्तं पीपली ले लिए अपनोंने फिर उसको पलाश शारो दंखिभावना देदी ही के और फिर उसको घी में बर्जन कर लिया उसका घी में उसको भुन लिया कि के वह वाली पीपली उसकरेंगे इसमें लिखा गया है ना नेक्स्ट लाइन में इसमें ये जो लाइन है श्लोका नंबर 32 के जो निच्चे जो श्लोका है त्रिस त्रिस अस्ति स्रस्तु पुर्वाणे भुकताव अगरे भोजनस्चे चे यानि तिन तिन पीपली की तीन तिन संख्या पीपली लेकर भोजन से पुर्व या फिर भोजन के साथ ले सकते हैं या बोजन के बोजन से पुर्व और भोजन के साथ तीन-तीन पिपली तीन-तीन की संख्या में पिपली ले सकते हैं ठीक है प्राइब दूसरा पॉइंट है एक तो अमने प्लाशारोद की बावना देखकर रिवो यूज कर रहे हैं पांच आठ साथ की मात्रा में फिर बताया जा रहा है कि अगर पिपा यह हर की अहार में अहार में बता रहा है कि जैसे पुरू बता है पिपली को 3-3 की संख्या में अगर कफ दोश अधिक्य हो रख तो उसमें 3-3 टिन-3 पिपली लेंगे ठीक है बोजन से पुरू और भोजन के साथ ठीक है पहले वाले में है रसायन का गुड़ पाने के लिए और दूसरे वाले में अगर अब्रित दोस है तुसमें तीन तीन पिपली यूज करना है जिनको रसायन का गुल देना है वो पांच साथ पांच आठ साथ दस के हिसाब चले और जिनको दोसों को पांच साथ आठ दस इतनी मातरा में भी लिसकते हैं और तीन-तीन करके भी लिए सकते हैं इसमें लिखाए कि रसायन का लाभ पाने की इच्छाक रखने वाले को पांच साथ दस जबकि तीन तीन माले में लिखा है कि अध्यम बृद्ध दोस और अल्फ बृद्ध दोस तो गोजन के बाद इसमें अनली श्लोका की लाइन में अगर देखें तो त्री सस्ती श्रस्तु यानि तीन तीन पुर्वाने बुकताव यानि पुर्वाने बोजन के पुर्व और अगरे भोजनस से चै भोजन के साथ भी ले सकते है यह उनली श्लोका गिलाएं में तो इतना ही है फिर इसमें श्लोका नबड इसको पीपली रसायन को कास शै सोश स्वास इक्का में भी यूज़ करते हैं और फिर इसमें एक बता र में पीपली रसायन का प्रेयोग बता रखाल है और फिर इसमें वात बलसक का प्रेंगे करेंगे तो एक तो यह पंचाष्ट सब्त दस ओ ठीक है और फिर यह 32 नम्मालों स्लोका की जो इसमें वर्दमान पीपली के बारे में लेखते हैं वर्दमान पीपली इसमें बताया रहे कि जैसे दस पीपली पीश कर्चूरन बनाकर दूद के साथ परियोग करते हैं फिर दूसरे दिन प्रति दिन दस दस पीपली बढ़ाते जाएंगे और फिर सैसर पीपली यानि हजार पीपली तक सेवन करेंगे फिर इसमें श्लोका नंबर 37 की लाइन देखो जिरने जिरने चै भुंजित शस्टिकम शीर सरपिशा पीपली नाम सैसरस्य परियोग वो अयम इतनी लाइन इपोर्टेंट है 37 नंबर श्लोका में जिरने जिरने चै भुंजित शस्टिकम शीर सरपिशा जिरने जिरने यानि जिरने जिरने यानि जो हमारा जो खाय हुआ अन है उसके पचने के बाद जिरने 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 चै भुंजित और शस्टिकम शीर पैसा यानि शीर पैसा इसके खाने के बाद जो है अम शस्टिक शाली जो चावल है वो भी ले सकते हैं ठीक है जिरने जिरने इनके जीरन होने के बाद और पीपली नाम सैसरस से अजार पीपली का प्रयोग करेंगे पिपली नाम सैसरस है, अजार पिपली का परियोग करेंगे और पिष्टास्ता भली भी फिर इसमें नोट डाउन कर लो आप ठीक है, बलवान में बलवान में दस-दस पिपली का परियोग बता रखेंगे दस-दस पिपली बढ़ाती हो यह परियोग करेंगे बलवान में ये पिपली की त्रीविद परियोग बता रखे है ना बलवान में 10-10 पिपली बढ़ाते होए परियोग करेंगे और इसको पिष्ट के रूप में एक पिष्टी टाइप में बनाके पेस्ट टाइप में बनाके उसका यूज करेंगे बलवान को देंगे पेस्ट ट वाले को आद की फॉर्म में और उब बलवाले उनको चूरन की फॉर्म में देंगे ठीक है टूरन की फॉर्म में यह पिंदीन पीपली और इनके डेश नौड़ाउन को बलवान में कितने दिन लग जाएंगे उन्नेश दिन ये टोटल 19 दिन तक चलेगा प्रोसीजर और बलवान में 19 दिन तक और मध्यम बलवाले के लिए 25 दिन तक चलेगा और अलप बलवाले के लिए 36 देज तक ये प्रोसीजर चलेगा मध्यम बलवाले को 10-10 पीपली दे रहे थे जो बलवान था उसको 10-10 पीपली दे रहे थे और जो मध्यम बलवाला था उसको 6-6 पीपली बढ़ाते वे दे रहे थे जो की 25 दिन तक चल रहा था उसको ठीक है नो डाउन किया और अलप बलव को तिन तिन पिपली बढ़ा कर दे रहे से जो कि 36 डेस तक चलेगा बलवान को पिष्ट पिष्ट रूप में देंगे पेस्ट टाइप से देंगे और मध्यम बलवाले को क्वाद की फॉम में देंगे और जो अल्प बलवाला है उसको जल के साथ बना लेंगे या फिर शीर के स च्शुशुरूट च्शुशूशुशुर्ट ने कया बताये है च्शुशुरूटका लिख 되면 बलवाण में बताये 10-10 पिपली वही बता रखेल्य है इह और तीन पीपली अलप बलवाले को वही तीन तीन पीपली बढ़ाते हुए देंगे ठीक है और यह नोट डाउन कर लो और बलवान में जो टोटल पीपली होएंगे ना टोटल पीपली कितनी यूज हो जाएंगी हजार पीपली हजार पीपली का इपर्योग करेंगे दस-दस पीपली बढ़ाती होए हेलो आरी अवाज हेलो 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 आरी अवाज हाँ कुछ नहीं बैस हो गया कुछ नहीं अरे कुछ नहीं हेलो हेलो तो आज का लेक्चर यहीं समाप्त करेंगे थोड़ा नेटवर्क प्रोब्लम चल रही है कोई नहीं नेक्स्ट लेक्चर में कंपलीट हो जाएगा टेंशन ना लो यहेंट यहीं कर दो यहीं झाल झाल